दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी लगातार भारतीय जनता पार्टी पर आक्रामक है। दिल्ली में 25 मई को राजधानी की सात लोकसभा सीटों पर वोटिंग होनी है। इस बीच आम आदमी पार्टी ने लोकसभा चुनाव में प्रचार के लिए अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को ही सबसे बड़ा मुद्दा बना लिया है और चुनाव प्रचार की एक नई रणनीति भी तैयार की है। खबर के मुताबिक आम आदमी पार्टी 16 अप्रैल से 23 ई तक दिल्ली की उन 40 विधानसभाओं में जाएगी, जहां जहां आम आदमी पार्टी के चारों लोकसभा उम्मीदवार ईस्ट, वेस्ट, साउथ और ई दिल्ली से चुनाव लड़ रहे हैं। आप द्वारा पहले चरण में 200 संकल्प सभाएं की जाएंगी। 16 अप्रैल से आप दिल्ली संयोजक और मंत्री गोपाल राय ईस्ट दिल्ली लोकसभा सीट के विश्वास नगर विधानसभा से संकल्प यात्रा की शुरुआत करेंगे और 22 ई तक कुल 40 सभा करेंगे। 18 अप्रैल से हाल ही में जेल से बाहर आए आप सांसद संजय सिंह साउथ दिल्ली लोकसभा सीट के अंबेडकर नगर से संकल्प यात्रा की शुरुआत करेंगे और 23 मई तक कुल 40 सभाएं करेंगे। साथ ही आम आदमी पार्टी के अन्य नेताओं, मंत्रियों की भी संकल्प यात्रा आयोजित होगी। आम आदमी पार्टी सूत्रों के मुताबिक संकल्प सभा के अंत में आम लोगों को मोबाइल की फ्लैश लाइट जलाकर एक शपथ दिलाई जाएगी कि अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर पूरी दिल्ली का अपमान किया गया है। लोगों के पास वोट की ताकत है, उसी ताकत से जेल का जवाब वोट से देंगे। आम आदमी पार्टी नेताओं का कहना है कि इन संकल्प सभाओं के जरिए शपथ दिलाकर वो एक लाख ऐसे लोग तैयार करेगी जो घर घर जाकर आम आदमी पार्टी के नेताओं के साथ हो रही नाइंसाफी के बारे में बता सके और जेल का जवाब वोट से कैंपेन का प्रचार करें। अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद आपने दिल्ली में सर्वेक्षण किया। इस दौरान पार्टी द्वारा पिछले छह दिनों में तीन लाख परिवारों से संपर्क किया गया। आप सभी के दावा का दावा है कि दिल्ली में 90 प्रतिशत लोगों ने अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को गलत माना। पार्टी ने दावा किया है कि गिरफ्तारी के बाद अरविंद केजरीवाल के लिए भावनात्मक समर्थन बढ़ गया है। 2019 में BJP को वोट देने वाले अधिकांश मतदाताओं को लगता है कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी गलत है।